Rajeev Ranjan, हम उस भारत, हमने वो भारत भी देखा है ना जिसने निर्भया कांड में एकजुट होकर आवाज उठाई, इंसाफ दिलाया। हमने वो भारत देखा है ना जिसने जेसिका लाल को इंसाफ दिलाया, किस तरह से पूरा देश एकजुट हो गया था, एक सुर में इंसाफ की बात कर रहा था। लेकिन आज तो हम सिर्फ राजनीति होते देख रहे हैं। जब पहला दिन ये मामला सामने आया, बात manipur पे हुई तो सवाल छत्तीसगढ़, राजस्थान पर उठाए गए। दूसरे दिन जो नेता हैं राजनीतिक दलों के वो रोते नजर आ रहे हैं। तीसरे दिन मंत्री को बर्खास्त कर दिया जाता है क्योंकि उन्होंने आईना दिखाने की कोशिश ही अपनी सरकार को कर दी। बस राजनीति ही हो, हो रही है ना। कहां गया अब manipur? कौन चर्चा करेगा manipur के बारे में? उन महिलाओं का क्या हुआ, कैसे इंसाफ मिलेगा उन्हें?
देखिए पूजा, आपके सारे सवालों का जवाब मैं एक शेर से देता हूं कि समझने ही नहीं देती सियासत हमको सच्चाई, कभी चेहरा नहीं दिखता, कभी दर्पण नहीं मिलता। तो सवाल यह है कि सियासत, politics चीज़ों का ऐसा घोर मट्ठा करती है जिसमें सच्चाई कहीं छुप के रह जाए, कहीं दब के रह जाए। एक एक घटना का सिलसिलेवार मैं ये बताता हूँ। राजस्थान के मंत्री ने विधानसभा में जो बात कही और जिसके लिए उनके, उनको बर्खास्त किया गया, राजस्थान के उस मंत्री को एनसीआरबी के डाटा कल पता चले थे। एनसी राजस्थान के उस मंत्री को manipur की घटना के बाद ही आ, सरकार से विरोधी या विद्रोही तेवर अपनाने की जरूरत पड़ी थी। और क्या राजस्थान के उस मंत्री का जमीर जो जगह है वो आ, राजस्थान के विधानसभा चुनाव तक ऐसा ही बना रहेगा, या वो पाला बदल कर जिस पार्टी में उनकी पहले से बातचीत हो चुकी है वहां से चुनाव लड़ने का रास्ता देख रहे हैं? <laughs> ये बड़ा सवाल है। दूसरी बात, अगर कोई आईना दिखाए तो मुख्यमंत्री सीधे उसे बर्खास्त कर दे, इनको अपना भी आईना देखना चाहिए। <coughs> लेकिन संविधान में एक व्यवस्था है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। चीफ मिनिस्टर को फर्स्ट एमंग इक्वल्स कहा जाता है, और इसलिए अगर कोई मंत्री विधानसभा के भीतर सरकार की इस तरह की बात करेगा तो उसे मंत्रिपरिषद में रहने का कोई हक नहीं है, क्योंकि वो व्यक्तिगत तौर पे नहीं, वो सरकार की तौर पर यह बात मान रहा है। तो इसलिए उसको बर्खास्त किया जाना मुख्यमंत्री के हाथ में है, शायद इसीलिए यह फैसला लिया गया हो। यह बात है राजस्थान की। जहां तक बात आप देख, आपने देखा और देश भी देख रहा है इस बात को कि manipur के वीडियो के आने के बाद लगातार पश्चिम बंगाल, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और वहां की महिलाओं के खिलाफ हो रहे अत्याचार की बात बहुत तेजी से करने लग, की जा सके। इसलिए कि जब आप manipur की बात करेंगे तो हम राजस्थान की बात करेंगे, हम छत्तीसगढ़ की बात करेंगे, हम कांग्रेस या विरोधी दलों के शासित राज्यों में क्या हो रहा है हम उसकी बात करेंगे। एक एमपी जो कि सत्ताधारी दल से, उनके आंसू आपने देखे कितने।
पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव के दौरान जो हिंसा हुई है वो सीएम ममता बनर्जी के माथे पर कलंक है। अगर इस तरह से हिंसा और लोगों की जान जाने के बाद कोई चुनाव जीत जाए या सरकारें बना ले तो वो उ, उ, उसका कोई मतलब नहीं है। अगर आज़ादी की तो 21वीं शताब्दी में एक प्रधानी और पंचायत के चुनाव के लिए इतनी बड़ी हिंसा हो तो उस सरकार के रहने का और उस सरकार के काम कर, करने के तरीके पर यह कलंक माना जाएगा। लेकिन क्या इन सब राज्यों की घटनाओं को manipur की घटना के बराबर या manipur से ध्यान डाइवर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जहां पर साठ हजार से ज्यादा लोग अपना घर बार छोड़ के शरणार्थी शिविरों में रह रहे हैं, जहां पर दो समुदाय के लोग एक दूसरे समुदाय की महिलाओं को देख के नंगा कर दे रहे हैं, जहां पर एक दूसरे को मारने और काटने के लिए आमादा है, जहां पर पुलिस के लोग अपने अपने समुदाय के लोगों को थाने की राइफल और एम्यूनेशन से दे रहे हैं, वहां की तुलना क्या राजस्थान और छत्तीसगढ़ या दूसरे जगहों से की जा सकती है? नहीं की जा सकती। लेकिन चूंकि manipur की चर्चा को दबाया जाए, पहले भी दबाया जा चुका था, ये तो सोशल मीडिया ने एक वीडियो लेकर के सामने आया तब इसकी चर्चा होने लगी। सवाल यही है कि सियासत घोर मट्ठा की बात है। आपका कार्यक्रम देखने वाले लोग या पैनलिस्ट बातों को इस तरह से कांग्रेस बीजेपी में घुमाते रहेंगे कि वो सच्चाई क्या है वो उन तक न पहुंच पाए। सबसे बड़ी बात तो यह है, इस देश का दुर्भाग्य क्या है, 40 साल तक गुलाम नबी आजाद कांग्रेस में रहते हैं, 20 साल से ज्यादा वो कैबिनेट मिनिस्टर रहते हैं। जब उनको राज्यसभा सदस्य नहीं बनाया जाता है, जब वो पार्टी छोड़ते हैं, तब वो इंटरव्यू, तब वो किताब लिखते हैं, तब वो इंटरव्यू देते हैं, कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी को गालियां देते हैं। तब भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस के विरोधी दल गुलाम नबी आजाद को एक हीरो, एक आइकन के रूप में पेश करते हैं। और यही सत्यपाल मलिक जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री रहते, लगातार गवर्नर रहे, अपने पद पर रहते, उनका जमीर नहीं जागा। और जब इस्तीफा देकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या बीजेपी को गाली देते हैं तो कांग्रेस और विपक्षी दलों के लोग उनको हीरो बनाने लगते हैं। बस यही दिक्कत है। सवाल इस पर सच्चाई ये पूछी जानी चाहिए कि चर्चा क्या manipur, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में सब जगह महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराध एक तरह से है, क्या manipur की घटना का दूसरी जगहों से तुलना करके बात को खत्म कर दिया जाना चाहिए? तो वही बात है, मैंने आपको बताया पहले ही कि आ, समझने नहीं देती सियासत हमको सच्चाई, कभी चेहरा नहीं मिलता, कभी दर्पण नहीं मिलता।
बहुत सही कहा आपने। ये तमाम वो सवाल हैं जिसके लिए आज चाहे राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार, उसको जवाब देना चाहिए।